सबसे पहले यूनिफर्म सिविल कोड फॉलो करने वाला गोवा एपहला राज्य है इसलिए मुझे इसका अभिमान है और गर्व है कि गोवा राज्य में यूनिफर्म सिविल कोड सबसे इन्डेपेंडेंस से लेके आज तक फॉलो करते आ रहे हैं Honorable Prime Minister ने ये बात छेरी है कि यूनिफर्म सिविल कोड किस तरह से होना चाहिए तो मुझे लगता है कि it is up to the center कि यूनिफर्म सिविल कोड कब से लागू किया जाए ये तो center government की बात है लेकिन मैं एक बात जरूर कहूँगा कि यूनिफर्म सिविल कोड में खास करके हम जो बात करते हैं तो compulsory birth registration, compulsory death registration, compulsory marriage registration इससे गोवा में आज तक यहने birth, death, marriage registration compulsory हो रहे हैं being a minority होने के बाद भी किसी ने इसके उपर कभी बात नहीं छेडी, किसी ने किसी के उपर कभी यहने किसी को तकलिफ नहीं रही मुझे लगता है कि यूनिफर्म सिविल कोड is a big boost for the woman empowerment और woman empowerment के लिए और gender equality के लिए UCC जो है बहुत ही important है अभी आज कल बहुत राजनितिक party खास करके Congress समाजवाधी party इसके उपर राजनिती करते हैं जो राजनिती करने वाले पक्षम मुझे लगता है कि वो gender equality नहीं चाहते हैं woman empowerment नहीं चाहते हैं इसलिए इसके उपर राजनिती करते हैं UCC पहले समझ लेना जरूरी है UCC किसी जात धर्म के आधार पर नहीं है UCC it is for the gender equality UCC for the woman empowerment केंदर सरकार ये बिल लाना चाहता है तो मैं स्वागत करता हूँ और इसी बिल जल्द से जल्द पुरे देश में लागू होना चाहिए Bureau Report for Herald TV